सियासी गलियारों में कब क्या हो जाए ये कोई नहीं कह सकता कुछ अलग ही सरगर्मी इन दिनों बिहार की राजनीती में देखने को मिल रही है जहां पक्ष विपक्ष मिलकर इफ्तार पार्टी कर रहा है दरसल तेजस्वी यादव ने एक इफ्तार पार्टी का आयोजन किया और इसमें बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार, शिराक पास्वान और कई विपक्ष के नेता शामिल हुए ऐसा लगता है कि मानो बिहार की राजनीती में एक नई सियासत शुरू होने की संभावना है अब ये संभावना ही रहेगी या हकीकत ये तो आने वाला समय ही बताएगा बिहार की राजनीती में एक नया ही नजारा देखने को मिला जब तेजस्वी यादव ने एक इफतार पार्टी का आयोजिन किया और इसमें बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार, चिराग पास्वान और कई विपक्ष नेता शामिल हुए यह पार्टी अपने आप में एक अलग ही कहानी कह रही है क्या बिहार में एक नई राजनीतिक इस्ति बन रही है या फिर यह महज एक संजोग है लेकिन बिहार की राजनीती में कुछ ना कुछ तो ज़रूर चड़ रहा है इस पार्टी में भाजपा के भी कुछ नेता नजर आए लेकिन वह अलग थलग ही नजर आए बिहार की राजनिती गलियारों में जोर शोर से यह बात उबर रही है कि आने वाले समय में हो सकता है कि चिराग पासवान, नितिश कुमार और तेजस्वी की एक नई जोड़ी बने और संबब है कि पार्टी भी वैसे तो कॉंग्रेस, NSP और लगबक सभी पार्टीओं की लोग इसमें शामिल थे परन्तु बिहार के मुख्य मंतरी नितिश कुमार और चिराग पासवान का इस पार्टी में शामिल होना नी संदे एक उत्सुकता जगाती है प्रादा दर्पर नियूस के लिए बिहार से राजिश कुमार की रिपोर्ट